इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि जब भी हम लोग Visual Studio Code में html को रन करते हैं तो हम लोग उस html के कोड में किसी भी Image को किस तरीके से Add करेंगे। तो Image को Add करने के लिए दो तरीका है, तो मैं आपको दोनों तरीका बताऊंगा, तो आप वीडियो को कंप्लीट देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि Visual Studio Code को ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरा Visual Studio Code है, तो मैं इसे ओपन कर लिया। एंड अगर आपको नहीं पता है कि किस तरीके से हम लोग Visual Studio Code को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे, तो इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ हूँ, तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं कि हम लोग किस तरीके से Visual Studio Code को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो में स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से हम लोग किसी भी Image को html के कोड में रन करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, आपको यहाँ पे एक्सप्लोरर नाम का एक बटन दिख रहा होगा, तो आप इस एक्सप्लोरर पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हमें एक नया फोल्डर क्रिएट करना है। तो हम लोग उसके लिए क्या करेंगे, ओपन फोल्डर पे क्लिक करेंगे एंड फिर डेस्कटॉप पे जाएंगे एंड एक नया फोल्डर यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। तो नया फोल्डर क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ न्यू फोल्डर पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप फोल्डर का नाम कुछ भी दे सकते हैं। तो मेरा नाम अमन है, इसलिए मैं यहाँ पे अमन दे दिया एंड फिर एंटर दबाएंगे एंड उसके बाद सेलेक्ट फोल्डर पे क्लिक कर लेंगे फोल्डर को सिलेक्ट करने के लिए। तो आप देख सकते हैं जो मैंने अभी फोल्डर बनाया है उसको यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लिया है। तो हम लोग इसमें html का कोड रन करेंगे। तो हम लोग इसमें एक html का फाइल बना लेंगे। तो फाइल बनाने के लिए आपको यहाँ पे ये न्यू फाइल का यहाँ पे सेक्शन दिख रहा होगा, तो आप लोग इस न्यू फाइल पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, फाइल का नाम दे देंगे। तो आप फाइल का नाम कुछ भी दे सकते हैं, बट एक बात का ध्यान रखेंगे क्योंकि हम लोग html का कोड रन कर रहे हैं तो लास्ट में डॉट html जरूर लिखेंगे। तो मैं फाइल का नाम दे दे रहा हूँ एप्पल एंड क्योंकि मैं html का कोड रन कर रहा हूँ तो इसलिए मैं लास्ट में डॉट html लिख दे रहा हूँ एंड फिर इंटर दबा देंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एप्पल डॉट html नाम का इसने फाइल क्रिएट कर लिया है। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग इसमें html का कोड रन करेंगे ताकि हम लोग Image को Add कर सके। तो हम लोग उसके लिए क्या करेंगे, शिफ्ट और एक्सक्लेमेशन बटन को दबाएंगे। एक्सक्लेमेशन बटन जो आपका वन टू थ्री बटन है उसमें बटन नंबर वन पर आता है। तो जैसे ही आप शिफ्ट और एक्सक्लेमेशन एक साथ दबाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इमेट एब्रीविएशन आया है। ये इमेट एब्रीविएशन क्या करता है, जैसे ही आप उसका कुछ साइन लिखेंगे तो ये कोड को ऑटोमेटिक पूरा कर देता है। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि अब इंटर दबा दे रहा हूँ, शिफ्ट दबाएंगे और एक्सक्लेमेशन बटन को दबाएंगे जो कि बटन नंबर वन पर आता है एंड फिर इंटर दबा देंगे। तो ये जो बेसिक html का कोड का स्ट्रक्चर रहता है, ये देखिए ये ऑटोमेटिक लिखा गया है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें Image को Add करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक Image का लिंक को कॉपी करते हैं। तो हम लोग उसके लिए गूगल क्रोम में चलेंगे एंड यहाँ पे आपको जिस चीज़ का भी Image चाहिए तो आप उस Image को सर्च कर लेंगे। तो मुझे क्या चाहिए, बाइक का Image चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ अनस्प्लैश बाइक। तो जैसे मैं अनस्प्लैश बाइक लिख के सर्च करूँगा तो आप देख सकते हैं ये खुल गया एंड हमें यहाँ Image पे क्लिक करना है।
तो ये जो अनस्प्लैश है ये आपको एचडी में अच्छा इमेज प्रोवाइड करेगा, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे अनस्प्लैश लिखा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी बाइक का इमेज है। तो मैं इस हार्ले डेविडसन बाइक का जो इमेज है मैं इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर ले रहा हूँ। एंड अब हमें क्या करना है, इस बाइक के इमेज का लिंक को कॉपी करना है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि आप इस इमेज पे राइट क्लिक करेंगे एंड राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दे रहा होगा open image in new tab. तो हम लोग इस open image in new tab पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये जो बाइक का इमेज था एक नया टैब में ओपन हो गया। एंड जो ये आपको यहाँ पे ये लिंक दिख रहा है, ये लिंक हमारा इस बाइक का लिंक है, बाइक के इमेज का लिंक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस लिंक को कॉपी कर लेंगे। तो मैं इस पर डबल क्लिक करके यहाँ से इसको कॉपी कर ले रहा हूँ। तो मैंने इसे कॉपी कर लिया एंड फिर हम लोग Visual Studio Code में जाएंगे एंड फिर जो आपको ये बॉडी दिख रहा है तो आप इसमें बॉडी में एक कमांड लिखेंगे इमेज, मतलब इमेज को रन करने के लिए I am जी। तो जैसे मैंने इमेज लिखा तो देखिए ये फिर से इमेज एब्रिविएशन आ गया जो कोड को ऑटोमेटिक पूरा कर देगा। तो मैं जैसे यहाँ पे इंटर दबाऊंगा तो देखिए यहाँ पे आ गया इमेज एस आर सी। तो हम लोग जो एस आर सी के बाद डबल कोट्स के अंदर उस लिंक को पेस्ट कर देंगे। तो मैं उस लिंक को यहाँ पे कंट्रोल प्लस भी दबा के पेस्ट कर दिया। एंड ये अभी आपको लिंक कुछ ऐसा दिख रहा होगा, मीन्स ये काफ़ी मीन्स चौड़ा हो गया। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको सिंगल लाइन में कर दे रहा हूँ। तो मैं इसको सिंगल लाइन में करने के लिए एफ वन दबा रहा हूँ एंड यहाँ पे आप लोग सर्च करेंगे टॉगल वर्ड रैप। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टॉगल वर्ड रैप एंड इसको दबा देंगे तो आप देख सकते हैं जो भी आपने ये लिंक का कोड डाला था, लिंक डाला था, ये एक लाइन में आ गया, मीन्स आपको एक ही पेज में दिख रहा है। एंड अब हम लोग क्या करेंगे, इसको गो लाइव पे क्लिक करते हैं इसको रन करने के लिए। तो अब मैं क्या करूँगा, इस कोड को रन करूँगा। इस यहाँ पे आपको दिख रहा होगा गो लाइव, तो गो लाइव पे क्लिक करके आप कोड को रन करेंगे। अगर आप में गो लाइव का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से रन पे क्लिक करके स्टार्ट डिबगिंग पे भी क्लिक करके कोड को रन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ गो लाइव पे क्लिक करके इस कोड को रन करता हूँ। तो जैसे मैंने गो लाइव पे क्लिक किया, ये देख सकते हैं एक यहाँ पे ये पेज ओपन हुआ है। एंड आप ये देख सकते हैं जो मैंने वेबसाइट में कोड रन किया था, आपको यहाँ पे ये हार्ले डेविडसन का इमेज दिख रहा है। तो इस तरीके से हम लोग किसी भी इमेज को HTML के कोड में ऐड करेंगे Visual Studio Code में। एंड मैं आपको अब दूसरा तरीका बता रहा हूँ। दूसरा तरीका क्या है कि आप क्या करेंगे, इमेज को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर लेंगे। तो मैं फिर से अनस्प्लैश बाइक लिख के सर्च कर रहा हूँ एंड इमेज पे जाता हूँ एंड ये देख सकते हैं अब मैं इस साइकिल का इमेज को चूज कर लेता हूँ। एंड अब हम लोग क्या करेंगे, इसको पहले हम लोग डाउनलोड करेंगे। तो डाउनलोड करने के लिए क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे इस इमेज पे एंड फिर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सेव इमेज आज, तो आप सेव इमेज आज पे क्लिक करेंगे। एंड फिर आप इसको किस फोल्डर में मीन्स इमेज को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो मैं इसको डाउनलोड फोल्डर में डाउन इमेज को डाउनलोड करना चाहता हूँ। एंड ये फाइल का नाम है, तो फाइल का नाम आप चेंज कर देंगे। फाइल का नाम का काफ़ी लंबा है तो मैं इसको फाइल का नाम को छोटा कर दे रहा हूँ। मैं इसको लिख दे रहा हूँ साइकिल।
मैं इसका फ़ाइल का नाम इसलिए चेंज कर रहा हूँ ताकि मीन्स हमको काफ़ी कम टाइप करना पड़े। तो मैं इसका नाम दे दिया साइकिल एंड लास्ट में जो आपका डॉट जे पी जी है या फिर जो भी है उसको आप वैसे ही रहने देंगे एंड सेव पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये सेव हो गया। तो अब हमें क्या करना है, इसको मैं मिनिमाइज कर दे रहा हूँ एंड फिर डाउनलोड फोल्डर में जाएंगे। तो उसके लिए फाइल एक्सप्लोरर को ओपन किया एंड डाउनलोड फोल्डर में गया। तो ये देखिए आपका ये इमेज दिख रहा है, तो आप इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे। यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं। तो मैंने इसे कॉपी कर लिया एंड जो हमने एक फ़ोल्डर बनाया था ये अमन नाम का फोल्डर, उस फोल्डर में जाके इस इमेज को पेस्ट कर देंगे। तो ये देखिए जो मैंने फोल्डर बनाया था अमन नाम से, तो मैं इस पर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर ले रहा हूँ एंड आप यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। तो देखिए मैं इस इमेज को यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो आप देखिए मैंने इस इमेज को यहाँ पे पेस्ट कर दिया एंड मैं फिर से यहाँ से Visual Studio Code को ओपन कर ले रहा हूँ। एंड अब देखिए अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा cycle dot J P G, means जो मैंने इमेज को डाउनलोड किया था एंड वो देखिए यहाँ पे आ गया है। तो मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ इमेज को ऐड करने के लिए। फिर से हम लोग बॉडी में जाएंगे, बॉडी में मैं यहाँ पे आपको नीचे आ जा रहा हूँ एंड यहाँ पे वही सेम कमांड लिखेंगे I am जी। तो ये देखिए एमेट मेरा इसको ऑटोमेटिक पूरा कर देगा। तो मैं एंटर दबा रहा हूँ एंड जो ये आपका फाइल का नाम है इमेज फाइल का cycle dot J P G, तो हम लोग क्या करेंगे इसको लिख देंगे cycle dot J P G. तो मैं यहाँ पे लिख दिया एंड देखिए ये मेरे को ऑटोमेटिक यहाँ सजेशन में भी आ गया, तो आप इंटर भी दबा सकते हैं। एंड एक बात का मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ, मैंने फाइल का नाम इसलिए छोटा किया था ताकि मेरे को टाइप नहीं करना पड़े। अगर मैं इसका नाम काफ़ी बड़ा रहता तो मेरे को यहाँ पे टाइप लंबा करना पड़ता, तो इसलिए मैंने इसका नाम छोटा कर दिया। तो ये देखिए मेरा ये इमेज का ऐड हो गया। तो अब मैं इसको रन करता हूँ। रन करने के लिए मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ से कंट्रोल प्लस एस दबा रहा हूँ सेव करने के लिए। एंड फिर मैं चलता हूँ इस क्रोम में एंड ये देखिए मेरा जो वेबसाइट था इसमें देखिए ये साइकिल का भी इमेज ऐड हो गया। तो इस तरीके से हम लोग किसी भी इमेज को HTML code में ऐड करेंगे। एंड मैंने आपको दोनों स्टेप बता दिया। पहला तो जो लिंक के थ्रू करते हैं, ये मैंने हार्ले डेविडसन बाइक का किया, एंड दूसरा तरीका जो था डाउनलोड करके। तो इस वीडियो में मैंने आपको दोनों तरीका बता दिया कि किस तरीके से हम लोग किसी भी इमेज को HTML code में ऐड करेंगे एंड फिर उसको रन करेंगे। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। एंड अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं।